जोएन सदियो, SSEET 2023 का काट अप कितना आएगे? पिछले वीडियो में मैंने ये कहता कि 33 से लेकार 40 परशन का रिजाल रहेंगे जेनरारेल के लिए 50 अब इसी के लिए 42 तो ये वीडियो ध्यान से सुनो काट ओप के बारे में जितने भी टिप्स मैंने दिया और राणिंग के बारे में तो एक हमने पिछले वहर वीडियो में पोस्ट किया तो काट ओप, SSE के लिए बहुत ही कम है जरायनलों के लिए वी बाह। कम है तो एक दोस्त मुझे कमेंट पिया था कि हमारा काट अप ज्यादा नहीं है 30 नहीं 29 खुश्चन ठीक है 29 खुश्चन ठीक करके हम किया फिजिकल में जा पाएंगे तो मैंने उसको कमेंट रिपलाई अभी तक नहीं दिया तो क्योंकि आप समाझ लो 33 से लेका 35 36 एसा ही कट अप तो 29 सतियों को मैंने दुख नहीं देना चाहती तो इसलिए मैंने उसका कमेंट नहीं रिपलाई दिया किसी का भी 33 के कम रेचल्ट आया तो आप इसले बार जो नेक्स्ट एससे इडिका भरती होगा उसके लिए अभी से सब्सक्राइब दूख नहीं देना चाहता है हम और जो भी सारे सतियों ज्यादा मर्च आया एक जा एंसर की जब दी थी तो एंसर की में अगर आपका 33 35 35 44 कोश्चान आगा ठीक है तो उसमें जर्खों डिष्टिक उसके बाद रुष्ष्षा है कि और आधृ कि क्योंतर जोभिषार जार्खों का है सत्रेश गोड़ का है तो उसके लिए उसके लिए मैं यह बूलना चाहता हूं चैनल में बहुत खमका है तो आपका ज्ञादा कि आए अब इसलिसीनल के लिए पाच खेल हुट Capitol प्राणिंग के तायरी के सुरू करतों मेरे चैनल पर अल्ड़ेडी जदा वीडियो है आप देखकर सुभा टाइम साम टाइम प्रेक्टिस कर सकते हैं ठीक है यूपी बाले को लिए यूपी अगर इस्टेट में है बिहार में है उसके बाद जो हरियाना पांजाब हिमाचल प साथियों है तो आपको पाचपण्णों 52 एस्टी के लिए 50 परसेंट यह मार्स आपको ला रहा होगा फिर आप फिजिकल में डाख पाएंगे ठीक है और जो भी साथियों जर्खों का है कुलिस्सा का है वेस्ट बेंगल का है उन साथियां को मैं एक करना चाहता हूँ कि ति तो एक क्वेस्टेन अगा ठीक कर तो दो मतलाब आप तिरिस धर्खों का है तो तिरिस क्वेस्टेन ठीक करके आप एस्टी में साथ नामबर पाका फिजिकल में जसाटेंगे तो आपका यह क्लियार हो गही नेक्स्ट है हमारा वेस्ट बेंगल का जो नॉकसाल डिस्टिक के और दिस्टुक के लिए समी तो जामते हैं बहुत ही काम कदर इनके बारे में मैंने एक विडियो अलाग बनाएंगे दो बोड़ार दिस्टिक का हिस्टेट है जो हमारा कुछ भी हार है जलपाई गुलिम है उस उस राज्जय में बहुत ही ज़दा अचाफ कॉड़ार दिस्ट के वीडियो पोस्ट की कि आपको पता चल सके कि काट आप जदा नहीं आएंगे तो फीजिकल के लिए टायरी करो एक रेडी करके आप वीडियो अल्रेडी जदा खास बनाएंगे आप लेने ठीक रिजाल के एक हफ्ते आगे ठीक है साथियो और अगार आप जेनरेल केटेगोर का है तो आपका हाई काट प्तों मस्ट लाएंगे उसमें 42 के जयंदा नहीं आएंगे अभी से आप मेडीकेल के लिए भी तैयरी करो फीजिकल के लिए तो अगर फोज में जाना चाहते हैं तो फीजिकल कीठ होना तो बहुत ज़लुरी है और आगार तो साथियो अगा गार अभी से जनरारल केटेगोरी का है तो इसमें 42 मास्ट रिजाल्ट आएंगे तो आभी से पास किलियो मेटर की तायारी कर दो और सुभा टाइम डेली ग्राउंड पाद जाना और प्रक्टिस करना और सम ठीक है तो जो भी सातियों उरिशा पुलिस में एपलाई किया है यूकी फृषची पुलिस में वेस्ट बेंकल पुलिस में तो अभी से उसकी तायारी पहुत ही कॉमपिटिशन नहीं होगा उरिशा पुलिस में जो *** हो है तो उरिशा पुलिस का भी फीजिकल तो उसके भी तैयारी करो और जो भी साथी हो एसे सीडी में फिजिकल में खुज में मार्श जाना चाहते हों तो फिजिकल के लिए आप सुभा टाइम साम टाइम तैयारी कर दो और अभी एक फ्रम फिलेफ चल रहा है तो उसका तैयारी आप जोलदी शुरू कर दो चैनल में लिंक है आप जाकर प्रेक्टिस करें और अगर एसे सीडी में बीसे एफ से इसे आइटी बीपी सीर्पी तो उस पोस्ट में पाच किलेमेटर राइंग तो आप सभी जानते हैं आप पाच किलेमेटर की तैयारी कर दो काटप के टेर्शन मत करो अगर रेजल्ट आपका अच्छा हो गया आप समझते हो कि एक्जाम हमने अच्छा उनकता में देका रहें तो पास्ता वबस सही करेंगे अपने अपने अपर और फिजिकल के लिए आप इसी तैयारी करते है वीडियो लंबा नहीं करेंगे तो आपको पाता चल सके इसलिए मैंने जल्दी से वीडियो बना कर पोस्ट कर दिया एक वीडियो अलाग से हम बनाएंगे महनत करके आप इस्टेट वाइस स्टी केटेगोरी का सब रिचेल सपाज लेगे ठीक रेजल के एक हफते आगे हम ए अजबा सिर्फिना ही जाई है एक वीडियो पास चलते है वीडियो अच्छी लेगी तो लाइट करें कमेंट करें सब्सक्राइब करें जाएंगे